Hey guys welcome to my channel Glam with Prachi. आप सब कैसे हो? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे। सुबह का टाइम है, मैं नहा करके आ गई हूँ तो मैं ऊपर ही पूजा कर लेती हूँ, इसके बाद फिर नीचे जाऊँगी। तो ऊपर ही नहाना होता है, ऊपर ही मंदिर है ना तो ऐसा रहता है कि चलो ठीक है, नहा करके यहीं पूजा कर लो, इसके बाद डायरेक्ट नीचे जाओ। और पूजा देखो मेरे साथ कौन करवा रहे हैं, वो तो वहाँ से तो ये ऐसे ही कर रहा है, जिस दिन से आया है ना, ये बिल्कुल भी मेरा पीछा नहीं छोड़ रहा है। और ये जब मतलब आठ नौ महीने का, दस महीने का था ना तो बहुत ऐसा नहीं है सबके पास चला जाता था आधे आधे घंटे एक एक घंटे रहता था, खेल लेता था। बट अभी ये जब समझदार हो गया ना तो ये बिल्कुल भी मुझे नहीं छोड़ रहा है, एकदम मेरे पीछे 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 घूम रहा है। और ये कहीं भी चला भी जाएगा ना तो बस इसकी नज़र रहती है कि मम्मा नहीं दिख रही है। तो अभी ये बड़ा हो रहा है ना तो और ज़्यादा एकदम चिपकू टाइप का होता जा रहा है। और ये भी एक रीज़न हो सकता है कि बाहर रहते हैं, ज़्यादा किसी को देखता है नहीं, बस हम ही लोग को देखता है तो इसको वही आदत है कि मम्मा पापा को ही देखना है और उन्हीं के पास रहना है। थोड़े बहुत जाएगा भी सबके पास, बट इसका रहता है कि नहीं मम्मा दिखनी चाहिए। और पूजा मैं कर रही हूँ ना तो उसको बहुत मज़ा आ रहा है देखने में। नीचे आकर के मैं सबसे पहले चाय पी रही हूँ और उसके साथ खा रही हूँ पार्ले जी बिस्किट। तो पार्ले जी बिस्किट ना मुझे बहुत अच्छा लगता है चाय के साथ और अभी मुझे कोल्ड हो रखा है ना, इस वजह से चाय पी रही हूँ, वरना ठंडी अब कम होने लगी है ना तो अब मैं चाय नहीं पीती हूँ। कॉफ़ी की बात अलग है, कभी कभार पी लिया। उद्दू को देखो, इसको जो चीज़ नहीं खानी होती ना तो आप कितना भी ट्राई करो, ये बिल्कुल मुंह खोलता ही नहीं है। और मुंडे हिला करके कई बार कहेगा कि नहीं मत खिलाओ, तो अभी ये नहीं खाएगा, मैं ही खा लेती हूँ। वैसे कभी कभी पार्ले जी बिस्किट खा लेता है, लेकिन ऐसे चाय में डिप किया हुआ नहीं इसको अच्छा लगता है।
सुबह के साढ़े नौ बज रहे हैं। काफ़ी हद तक हमारा काम हो गया है, क्योंकि यहाँ सब कुछ ना जल्दी जल्दी होता है। मतलब मेरठ में जो काम स्टार्ट होता है ना, जिस टाइम से यहाँ ख़त्म हो जाता है ऑलमोस्ट उस टाइम पे, तो यहाँ सब कुछ जल्दी जल्दी काम होता है ना, पापा चाचा लोग को जाना होता है। और अभी ऐसा लग रहा है ना साढ़े नौ ही बज रहे हैं और लग रहा है बिल्कुल फ्री है, कुछ अब है ही नहीं करने को। तो यहाँ सुबह सुबह के टाइम पे ही सारे काम हो जाते हैं। और मैंने सोचा मैं अपना वीडियो स्टार्ट कर लेती हूँ और जो भी करती हूँ पूरा दिन ससुराल में आप लोग के साथ भी शेयर करूँगी। आज दाल वाली रोटी बनने वाली है, हमारी पसंदीदा रोटी है क्योंकि बहुत पसंद है। माँ जो बनाती है ना वो कुछ अलग टाइप की ही बनती है। हाँ मैंने भी ट्राई कराया है, ऐसा नहीं मेरठ में बनाया था, बट वो टेस्ट नहीं आ पाया जो माँ की रोटियों में आता है। तो आज हम लोग दाल वाली रोटी भी खाने वाले हैं, आप लोग के साथ भी शेयर करूँगी। ट्राई करूँगी ना कि मैं पूरी रेसिपी टाइप की सूट करूँ और आप लोग को दिखाऊँ क्या क्या माँ मिलाती हैं, क्या कैसे। फ़िलहाल तो अभी दाल सब भीग रही हैं चने की और कौन सी उड़द की, नहीं उड़द की नहीं मूंग की है I think, मैंने ध्यान नहीं दिया। तो सारी दाल भीग रही हैं, बेसन वगैरह भी मिलाते हैं आटा, तो वो सब कुछ मैं आप लोगों को दिखाऊंगी। और फ़िलहाल मैं जा रही हूँ पपीता खाने, क्योंकि मैंने बस सुबह चाय बिस्किट खाई थी और अभी पपीता खा लेती हूँ। मुझे ना जुकाम हो गई है, मेरी आवाज़ से आप लोग को समझ में आ रहा होगा। तो कहीं से आओ जाओ ना, उदू को तो ट्रेन से ही पकड़ लिया था, उसकी नाक बहने लगी थी और मुझे यहाँ आकर के पकड़ लिए, एकदम मेरा पूरा ना गला रख गया है। बट लग रहा है कि शादी से पहले ठीक हो जाए, अभी दो चार दिन का टाइम है। उद्दू की तो नहीं ठीक होने वाली, बट मैं खुद का सोच रही हूँ कि थोड़े बहुत ठीक हो जाए, क्योंकि बच्चों का ना बहुत ज़्यादा टाइम ले लेता है। अभी वो वहाँ जाएगा ना तो फिर उसका और बढ़ने ही वाला है।
तो ये मैं पपीता कट करके ले आई हूँ और खा लेती हूँ। और इस टाइम पे ज़ुकाम की वजह से ना कुछ समझ में नहीं आता कौन सा फ्रूट्स खाऊं, बस वही सेब और पपीता ही समझ में आता है। इसके अलावा तो जितने भी फ्रूट्स आते हैं ना सब ठंडे ही होते हैं। तो ये मैं आपको दिखाऊं, दाल वाली रोटी बनने के लिए ना दाल पिस गई है और इसमें सारी दाल मिला करके पीस लिया, चने की दाल है, मूंग की दाल है और अभी ऊपर से बेसन मिलाया जाएगा, आटा मिलाया जाएगा, ताज़ा मसाला मिलाया जाएगा। ये आपको दिखाऊं, आटा गूंथने वाली थाली में सब कुछ इकट्ठे डाल दिया गया है और हरा मसाला इसमें धनिया, लहसुन, मिर्ची यही सब कुछ डाला गया है, ताज़ा ताज़ा मसाला पीसा गया है और थोड़ा सा मैं आटा डाल दे रही हूँ इसमें। हाँ, नीचे बेसन है और जो दाल पीसी गई थी यही सबको ना अच्छे से थोड़ा थोड़ा करके ना मिलाना है और इसमें पानी की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ती क्योंकि दाल इतनी ज़्यादा गीली रहती है ना कि बस उसको ही सुखाने के लिए हल्का हल्का आटा डालना होता है, बाकी पूरी प्रॉपर एकदम दाल वाली रोटी रहती है। इसीलिए ना जो मैं मेरठ में बनाई थी ना वो एकदम एग्जैक्टली ऐसी वाली नहीं बनी थी क्योंकि मैंने आटा ज़्यादा मिला दिया था। हाँ, ऐसी ज़्यादा दाल वाली ना मेरे से बनी ना पाए, मैंने खैर ट्राई भी किया है तो उतनी सही से नहीं बन पाई है। तो ज़्यादा आटा मिला लो तो थोड़े अच्छे से बन जाती है। वैसे मैं हाथ वाली अब बना लेती हूँ लेकिन इतनी ज़्यादा दाल वाली नहीं बना पाती हूँ। तो माँ धीरे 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 गूँथ रही हैं और जितना उनको ज़रूरत समझ में आएगी थोड़ा थोड़ा आटा भी मिलाती जाएंगी क्योंकि दाल बहुत ज़्यादा थी ना तो थोड़ा आटा लगेगा ही, मतलब ऐसे रहे ना उतना डो बन जाए जिससे हाथ से भी बनाया जा सके। आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से। तो इस वाले डो में कितना ज़्यादा दाल ही दाल दिख रही है और मैंने जो मेरठ में बनाया था ना उसमें आटा ज़्यादा दिख रहा था, इस वजह से ये वाली ज़्यादा टेस्टी बनती है। मैंने अपना वाला एक्सपेरिमेंट तो कर लिया है, अब माँ बना रही हैं अच्छी वाली रोटी क्योंकि मेरे से ना ऐसे नहीं बन पाई थी उतनी अच्छी क्योंकि दाल इसमें ज़्यादा था ना तो उतना ज़्यादा नहीं बन पाता है। और माँ से देखो कितनी अच्छी बनी इतनी ज़्यादा दाल होने के बावजूद। तो अभी मैं दिखाती हूँ आपको किस तरीके से बना रही हूँ। और ये तवे में ना हल्का सा थोड़ा सा कुछ मिट्टी टाइप का लगा दिया जाता है ताकि ये जो हाथ वाली रोटियाँ रहती ना, इसे पानी लगा करके तो ये तवे में चिपकती नहीं है। और अभी मैं सिकवा लेती हूँ, थोड़े बहुत हेल्प करा देती हूँ, क्योंकि ये वाली जो रोटी बन रही होती है ना तो ऐसा रहता है कि हाँ भाई माँ बनाएँगी तो पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी उनकी ही होती है। तो बीच बीच में हम लोग थोड़े बहुत मदद करवा देते हैं, कुछ ऐसे टाइप का ही कि हाँ चलो वो बना रही हैं तो हम लोग सेंक लेते हैं। और ये गरम गरम अच्छी भी लगती हैं तो सबसे पहले ये खाएँगे, इसके बाद फिर घर में जितने लोग हैं ना, जितने लोग क्या हम ही लेडीज़ लोग हैं, बाकी तो सब लोग चले गए हैं। सुबह सबका सब्जी रोटी एक बार ही बन गया था, सब लोग खा करके जा चुके हैं। और ये आपको दिखाऊँ, आलू मटर टमाटर की सब्जी बनी है कुकर वाली, तो ये ऐसे कुकर वाली बहुत अच्छी लगती है, साथ में आम का अचार और ये दाल वाली रोटी, तो ऐसे ना बहुत टेस्टी लगता है। इसके आगे ना बड़ी से बड़ी डिश, अच्छी से अच्छी डिश फेल हो जाती है।
छः बज रहे हैं और हम लोग हैं बाहर, तो ये जा रहे हैं। हाँ, परसों हम लोग बैठे थे, कल सुबह हम लोग आ गए थे, आज ये जा रहे हैं। तो कल ही तिलक था, तो तिलक करके मुझे छोड़ करके अब ये आज जा रहे हैं। और सच बताऊँ, अब पाँच साल हो गए, बट फिर भी अभी ऐसे वाला सिचुएशन आता है ना, आने जाने वाला, तो अच्छा नहीं लगता है बिल्कुल भी। हाँ, लेकिन ठीक है, अभी जब जाएंगे तभी तो फिर दोबारा आएंगे। और अब ये सीधे होली के टाइम पे आएंगे दोबारा। तो अभी कितना है, काफ़ी टाइम है, बारह तेरह चौदह दिन तो है ही, मुझे एग्जैक्ट नहीं याद है, लेकिन हाँ इतना तो है ही अभी। उद्दू क्यों उसके पापा जा रहे हैं और वो पीछे पीछे घूम रहा है। उद्दू सुनो, सबसे हाई कर लो। उद्दू, उद्दू देखो, हाई कर लो सबसे। नहीं करना, हाई नहीं करना, हाई कर लो। वो देखो दादी आ गई, जाओ देखो छोटी दादी आ गई, जाओ वो देखो छोटी दादी आ गई, जाओ। ये दादी वादी किसी को लिफ्ट नहीं मारता है। हम्म, बच मम्मा पा ई! जानबूझ के उंगली डालता है मुंह में। हाँ नहीं, पापा को भी मारता है, मम्मा पापा दोनों।
हम्म।
ए क्या कर रहे हो?
क्या कर रहा है?
क्या?
चल चलेगा तू भी।
बाय बेटू, बाय
बाय कर लो मम्मा से, चलो।
बेटू, बाय।
बाय कर लो।
वो किधर बाय कर रहा है? मम्मा इधर है बेटू। ए बेटू bye bye bye,
bye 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 कर लो मम्मा से, चलो।
Tata tata. वो आरती चल रही है ना, नहीं उसको नहीं छूना।
नहीं नहीं नहीं, दूर से दूर से। दूर से दूर से करो। नहीं नहीं, ऐसे नहीं करते हैं, दूर से देखो, ऐसे करते हैं। भांजी की जय, भांजी की जय, भांजी की जय। बस चलो, हो गया। अभी दादी पिटाई।
रात के साढ़े आठ बज रहे हैं, मैं बना रही हूँ आज दल टिक्की। तो घर में ज़्यादा कोई खाने वाले हैं नहीं, पापा चाचा लोग सब लोग निमंत्रण गए हैं। तो फिर हमने सोचा क्या बनाए, चलो दल टिक्की बना लेते हैं। काफ़ी दिन हो भी गया था नहीं बनाए थे, तो सबसे पहले मैं वड़ी भून करके अलग से रख ले रही हूँ कढ़ाई में, और इसी कढ़ाई में बाद में फिर मैं छौंका भी लगा दूँगी। दूसरी तरफ मैंने कुकर में दाल चढ़ा दिया है और इसमें मैंने हल्दी नमक मिला दिया है। और जब ये थोड़ा सा गर्म हो जाएगा ना, तो जो मैंने बनाई है आटे की ऐसे टिक्की टाइप की टिक्की, क्या मैंने कट करके बनाया हुआ है, तो ऐसे वाली ना ज़्यादा सही रहती, थोड़ा पतली भी रहती है और चिपकती नहीं उतना, तो वो भी मैं डाल दूँगी। और उसके डालने के बाद ही ना थोड़ा सा चला देना ताकि वो आपस में चिपके नहीं। और खटाई पाउडर और जो मैंने वड़ी भुनी थी उनको भी मिला देना है और ढक्कन बंद कर देंगे इसको। तीन चार सीटी तो लगेगी ही पकने में। और इधर आप देख सकते हो मैंने डाला तेल में जीरा और खूब सारा इसमें ना मैंने लहसुन डाला है, हींग डाला है। हींग की महक बहुत अच्छी लगती है, लहसुन और हींग दो चीज़ की महक इसमें बहुत अच्छी लगती है। तो मेरी दाल टिक्की भी बन करके रेडी हो गई। तो इधर मैं अपना प्याज टमाटर वाला जो छौंका है ना वो तैयार कर लेती हूँ। तो मैंने प्याज भी डाल दिया है और अच्छे से प्याज को ना एकदम गोल्डन ब्राउन कर लूँगी ताकि ऐसे कच्ची कच्ची सी ना फील हो। प्याज को अच्छे से पकाने के बाद मैं इसमें टमाटर मिलाऊँगी, बट उससे पहले ना मैंने थोड़ा सा हल्दी मिलाया था क्योंकि मैंने दल टिक्की देखा तो मुझे हल्का सा ना कम पीली लग रही थी, तो मुझे लगा चलो मैं इसमें हल्दी डाल करके पका लेती हूँ ताकि अच्छे से ना पीलापन आए। और उसके बाद मैंने टमाटर डाल दिया है। टमाटर डालने के बाद ना मैं थोड़ा सा नमक डाल दूँगी ताकि आपस में अच्छे से गल जाए, पक जाए। और अगर आप लोग दल टिक्की नहीं बनाते हो ना तो एक बार बना करके ज़रूर ट्राई करना, बहुत टेस्टी लगता है। और देखो इसकी सबसे अच्छी बात है ना कि इसमें दाल भी रहता है, आटा भी रहता है और प्याज टमाटर खूब सारा आप डाल दो ना तो सब्जी वाला काम भी कर जाता है। मतलब सारी चीज़ें ना आपको एक ही में मिल जाएंगी। तो आपको दिखाऊं, ये दल टिक्की बन करके रेडी हो गई है और अभी मैं इसको मिला दूंगी। और मैं खट्टेपन के लिए और कुछ नहीं मिलाई क्योंकि खटाई मैंने बहुत सारी इसमें डाली थी, तो ऑटोमेटिकली ये इतना ज़्यादा खट्टा हो जाएगा ना कि किसी और चीज़ की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। तो मैं सबको अच्छे से मिक्स कर दूंगी और लास्ट में इसमें डालूंगी धनिया पत्ता। तो धनिया पत्ता डालने से ना अभी ये बहुत कलरफुल सी लगने लगती है और धनिया पत्ता तो वैसे भी हर खाने की जान होती है, कितना भी कम अच्छा देखिए अगर आप धनिया पत्ता डाल दो ना तो वो बहुत अच्छा दिखने लगता है। तो एक बार आप लोग ऐसे दल टिक्की बना करके ज़रूर ट्राई करिएगा। अगर वैसे तो मुझे पता है अभी ना बहुत सारे लोग दल टिक्की बनाने लगे हैं, ईजी भी रहता है प्लस टेस्टी भी रहता है, तो काफ़ी सारे लोग बनाते हैं। तो मैं अपने वीडियो का भी एंड करूँगी, पसंद आया हो लाइक कर देना। Bye bye.